हाय एवरीवन, तो दोस्तों I think आप सभी Lalit Narayan Mithila university Darbhanga part third English honours के स्टूडेंट्स होंगे और आप सभी का सेशन 2020 से 2023 होगा। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग English ऑनर्स के चारों पेपर का गेस क्वेश्चन आपके बीच शेयर करेंगे जो 2023 के Examination के लिए रामबाण होगा। न केवल इम्पोर्टेंट है बल्कि आना भी लगभग लगभग तय है। तो आप चारों पेपर के लिए, चारों ऑनर्स पेपर के लिए इन क्वेश्चन को बढ़िया से जरूर कवर कर लीजिएगा। चलिए पहले हम पेपर फाइव का गेस क्वेश्चन आपके बीच शेयर करते हैं। दोस्तों पेपर फाइव में पहला जो सवाल आता है वो आता है क्रिटिसिज्म से, और क्रिटिसिज्म से आप केवल और केवल इन तीन क्वेश्चन को कर लेना और निश्चिंत हो जाना। कौन-कौन? Victorian criticism, new classical criticism और मॉडर्न क्रिटिसिज्म। मॉडर्न क्रिटिसिज्म को ही न्यू क्रिटिसिज्म भी कहा जाता है। तो ग्रुप ए के लिए केवल और केवल आप इन तीन क्वेश्चन को कर लेना, सफिशियंट हो जाएगा। पंद्रह मार्क्स का होता है पहला सवाल पेपर फाइव में। अब पेपर फाइव के दूसरे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। दूसरा जो सवाल आता है दोस्तों ये भी पंद्रह मार्क्स का होता है और यहाँ पे इंडिविजुअल क्रिटिक्स से सवाल पूछा जाता है। इंडिविजुअल क्रिटिक्स के लिए आप लोग केवल और केवल एस टी कॉलरिज और टी एस इलियट इन दो को बढ़िया से कर लीजिएगा। समय बचे तो डॉक्टर जॉनसन को जरूर कर लीजिएगा, अदरवाइज इन दो को तो किसी भी हालत में बढ़िया से जरूर कर ही लीजिएगा। तो ये हो गया दूसरा क्वेश्चन। अब हम ग्रुप सी सेक्शन में आते हैं यानी एसे सेक्शन में, और देखिए पेपर फाइव में एसे सेक्शन में आपको टी एस इलियट का तीन एसे पढ़ने होंगे और इन्हीं तीन एसे से तीस मार्क्स का सवाल बनेगा, जिसमें पंद्रह मार्क्स का एक लॉन्ग क्वेश्चन होगा और साढ़े सात, साढ़े सात मार्क्स करके दो एक्सप्लेनेशन के सवाल होंगे, यानी पंद्रह मार्क्स का एक्सप्लेनेशन का भी सवाल होगा। तो इस सेक्शन के लिए आप केवल और केवल इन तीन एसे को बढ़िया से कवर कर लीजिए, बाद बाकी चीजें एक्सप्लेनेशन के लिए और लॉन्ग क्वेश्चन के लिए मैं आपको अलग से करवा दूंगा। तीन एसे कौन-कौन है? Tradition and individual talent, function of criticism and frontiers of criticism. हो सके तो ऊपर वाले दो को बढ़िया से कर लीजिएगा और लास्ट वाले को थोड़ा बहुत देख लीजिएगा, क्योंकि, अ, इन्हीं दो सवाल से ऊपर के दो ही हिस्से से लॉन्ग क्वेश्चन भी बन जाएंगे और एक्सप्लेनेशन के भी सवाल बन जाएंगे। तो ये हो गया ग्रुप सी सेक्शन। अब हम ग्रुप डी सेक्शन में आते हैं, यानी अनसीन पोयम में। क्लियरली यहाँ पे सुन लो, अनसीन पोयम बहुत सिंपल है। क्यों? क्योंकि इसके लिए कुछ भी सिलेबस है ही नहीं, आपके पाठ्यक्रम में कुछ दिया ही नहीं इसके पढ़ने के लिए। सीधा बता दिया गया है कि एक छोटा सा पोयम आएगा और उस पोयम को लाइन बाय लाइन हमें एक्सप्लेन करना होगा, बस केवल और केवल इतना बताया गया है। और कितने मार्क्स का सवाल होता है? बीस मार्क्स का सवाल होता है। अनसीन पोयम में दस आठ लाइन का छोटा सा पोयम आएगा, आप उस पोएम को क्या करना, पढ़ते चले जाना और दो दो लाइन करके उसको एक्सप्लेन करते चले जाना। तीन से चार पेज लिख दीजिएगा, सफिशियंट हो जाएगा। वैसे इसके लिए मैं सेपरेट वीडियो बना करके अवेलेबल कराया भी हूँ, और एक दो और मैं आपको अवेलेबल कराऊंगा। तो ये हो गया अनसीन पोएम। अब हम चलते हैं पेपर फाइव के लास्ट क्वेश्चन की ओर। पेपर फाइव में दोस्तों लास्ट जो क्वेश्चन आएगा, यहाँ पे क्या होगा, टोटल छः सवाल दिए हुए होंगे और उस छः में से हमें केवल दो का आंसर देना होगा और वो दोनों दस दस मार्क्स करके होंगे, यानी बीस मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाएगा पेपर फाइव में लास्ट क्वेश्चन वाला। तो इसके लिए आप लोग ज़्यादा बिल्कुल मत करना, सिलेबस में देखोगे तो ढेरों टॉपिक मिलेंगे लास्ट क्वेश्चन के लिए पेपर फाइव के लिए, लेकिन मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूं कि आप सभी केवल और केवल इन पांच को बढ़िया से कर लीजिए, निश्चिंत हो जाइए। कौन कौन? Eco criticism, deconstruction, structuralism, pathetic fallacy and affective fallacy, इन पांच को कर लीजिएगा। दो सवाल बनाना रहता है, दो सवाल हंड्रेड परसेंट इस पांच में से मिल ही जाएंगे। तो दोस्तों ये हो गया पेपर फाइव का गेस क्वेश्चन। अब हम पेपर सिक्स की ओर चलते हैं। दोस्तों पेपर सिक्स में पहला और दूसरा जो सवाल आता है वो एक्सप्लेनेशन से आता है और दोनों सवाल सोलह सोलह मार्क्स करके होते हैं, यानी बत्तीस मार्क्स का सवाल कवर होता है एक्सप्लेनेशन सेक्शन से, पहला और दूसरा। और एक्सप्लेनेशन के लिए मैं आपको सेपरेट कंटेंट दे दूंगा, इस वीडियो में मैं एक्सप्लेनेशन को इन्वॉल्व नहीं करूंगा। चलते हैं हम सीधे लॉन्ग क्वेश्चन से। तीसरा सवाल में दोस्तों जो आएगा क्वेश्चन वो आएगा पोयम सेक्शन से, और पोयम सेक्शन के लिए आपके सिलेबस में ढेरों पोयम दिया हुआ है, लेकिन हमें केवल और केवल उसी पोयम को करना है जिससे कि लॉन्ग क्वेश्चन भी बन जाए और एक्सप्लेनेशन का सवाल पोयम सेक्शन से आए तो वो भी बन जाए। तो वैसे अगर लॉन्ग क्वेश्चन के लिए केवल करोगे तो ऊपर का चार कर लोगे तो सफिशियंट हो जाएगा, यानी तीसरा सवाल के लिए ऊपर का चार पोयम सफिशियंट है। लेकिन मैं आपको बताया कि एक्सप्लेनेशन के भी सवाल आते हैं पोएम सेक्शन से, तो पोएम एक्स्ट्रा आपको पढ़ना होगा, तो उस एक्स्ट्रा के लिए आप ये तीन चार और पढ़ लीजिएगा और निश्चिंत हो जाइएगा। लॉन्ग क्वेश्चन तो बनेगा ही बनेगा, एक्सप्लेनेशन का भी सारा बन जाएगा। कौन कौन पोएम पढ़ना है आपको? पढ़ना है hawk roosting, the second coming, in memory of W B Yeats, an elementary school classroom, church going, ambulances, Leda and the swan and pied beauty. तो ये हो गया तीसरा सवाल के लिए पोएम सेक्शन के लिए, साथ ही साथ पोएम सेक्शन से जो एक्सप्लेनेशन के सवाल आएंगे उसके लिए। अब हम चौथे सवाल की ओर चलते हैं। चौथा जो सवाल आएगा दोस्तों वो आपका आएगा क्रिटिक्स से, और क्रिटिक के लिए आप लोग केवल और केवल टी एस इलियट और फिलिप लार्किन, इन दो को बढ़िया से कर लीजिएगा और निश्चिंत हो जाइएगा। दोस्तों अब हम आते हैं पांचवा सवाल में। पांचवा जो दोस्तों सवाल पूछा जाएगा वो पूछा जाएगा पिग्मेलियन से, जो कि एक प्ले है और जी बी शॉ के द्वारा लिखा गया है।
इस सेक्शन से आप इन बेसिक क्वेश्चन को कर लीजिएगा और निश्चिंत हो जाइएगा। कौन कौन सवाल? Discuss Pygmalion as a problem play, discuss Pygmalion as a play of ideas, discuss Pygmalion as a comedy of manners. और ये तीनों एक ही क्वेश्चन है, तीनों का आंसर लगभग सेम ही होगा। तो ये हो गया। इसके अलावा इसमें और करोगे आप justify the title of the play Pygmalion, discuss the main theme of the play Pygmalion और एलिजा डुलाइटल के कैरेक्टर, इन सभी को कर लीजिएगा। पिग्मेलियन से भी सवाल 100% बन ही जाएंगे। अब हम चलते हैं पेपर सिक्स के लास्ट क्वेश्चन की ओर। लास्ट जो क्वेश्चन पूछा जाएगा दोस्तों वो पूछा जाएगा where angels fear to tread से, जो कि एक नॉवेल है, कॉमिक नॉवेल है और ई एम फॉस्टर के द्वारा लिखा गया है। तो इस सेक्शन के लिए आप लोग करोगे justify the title where angels fear to tread, plot construction of the novel where angels fear to tread, यानी टाइटल कर लीजिएगा इस नॉवेल का, प्लॉट कंस्ट्रक्शन क्या है यानी समरी क्या है ये कर लीजिएगा। इसी प्रकार से discuss where angels fear to tread as a comic novel, यानी ये समरी हो गया, और लिलिया हेरिटन का कैरेक्टर, इतना कर लीजिएगा। पेपर सिक्स भी सफिशियंट हो जाएगा। और पेपर सिक्स में आपको बता दूं पहला और दूसरा जो सवाल आएगा वो सोलह सोलह मार्क्स का होगा, बाद बाकी तीसरा नंबर सवाल से लेकर के और छठा नंबर तक का जो सवाल आएगा ये सत्रह सत्रह मार्क्स करके होंगे। तो ये हो गया पेपर सिक्स का गेस क्वेश्चन। अब हम पेपर सेवन की ओर चलते हैं दोस्तों। पेपर सेवन में भी पहला जो सवाल आएगा वो एक्सप्लेनेशन से ही आएगा, चार एक्सप्लेनेशन आएगा, आठ आठ मार्क्स करके होंगे, यानी बत्तीस मार्क्स का एक्सप्लेनेशन का सवाल आएगा पेपर सेवन में, वो भी पहले नंबर सवाल में ही। तो एक्सप्लेनेशन के लिए मैं अलग से कंटेंट कराऊंगा। लॉन्ग क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो दूसरा नंबर में आता है दोस्तों लॉन्ग क्वेश्चन, और पेपर सेवन में दूसरा नंबर में दो वैरायटी आपको देखने को मिलेगा। एक है कि आपके पास पांच पोयम का नाम रहेगा, या तो आप पांच पोयम में से आंसर दो या फिर पांच पोएट का नाम दिया रहेगा, इस पांच पोएट में से किसी एक का आंसर दो, कोई में से एक का ही देना होगा, या तो पोएट में से आंसर दीजिए या फिर पोयम में से आंसर दीजिए। तो यहाँ पे मैं दोनों सेक्शन के लिए कंटेंट दे रहा हूँ, आप जिसमें कंफर्टेबल हो उसी को कवर करना। अगर पोएम सेक्शन की बात करें तो पोएम सेक्शन के लिए आप लोग silent steps, separation, Indian women, village song, sonnet to the moon and transformation, इन सभी को कर लीजिएगा पोएम सेक्शन के लिए। अगर पोएट सेक्शन का आंसर देना चाहते हो तो पोएट सेक्शन के लिए तो मैं तो कहूंगा ऊपर से दो कर लीजिए, सफिशियंट हो जाएगा। H L B Derozio, Shri Aurobindo, Shiv K Kumar and Sarojini Naidu, ऊपर से दो कर लीजिएगा, निश्चिंत आ ही जाएगा। तो ये हो गया दूसरा सवाल। अब हम तीसरे सवाल की ओर चलते हैं पेपर सेवन में। पेपर सेवन में तीसरा जो सवाल आएगा वो the guide novel से आएगा, और the guide novel से राजू का कैरेक्टर मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा। इसी प्रकार से Discuss the narrative technique of the novel the guide, ये कर लीजिएगा। और the guide novel का टाइटल क्या है ये कर लीजिएगा। बाद बाकी राजू का कैरेक्टर को तो समझिए बढ़िया से रट ही लीजिएगा, आ ही जाएगा Examination में। और ये कितने मार्क्स का होगा? सत्रह मार्क्स का होगा। और दूसरा भी सवाल कितने मार्क्स का? सत्रह मार्क्स का। अब हम चौथे सवाल की ओर चलते हैं। चौथा जो दोस्तों सवाल आएगा पेपर सेवन में वो आएगा एस्से सेक्शन से। और एस्से सेक्शन के लिए आप लोग Indian civilization and culture, what is culture, science, humanities and religion, इन तीन को ही कर लीजिएगा, हंड्रेड परसेंट Examination में आ जाएंगे। और ये भी कितने मार्क्स का? सत्रह मार्क्स का। अब हम लास्ट क्वेश्चन यानी पांचवा सवाल पे चलते हैं। पांचवा जो सवाल आएगा पेपर सेवन में वो आपका आएगा शॉर्ट स्टोरी सेक्शन से। और शॉर्ट स्टोरी सेक्शन से जो आएगा सवाल, इसके लिए आप लोग इन तीन चार को कर लीजिएगा, सफिशियंट रहेगा। कौन कौन? The homecoming, karma, companions and the brothers, इनको कर लीजिएगा, सफिशियंट रहेगा। और ये भी कितने मार्क्स का? सत्रह सत्रह मार्क्स करके दूसरा से लेकर के पांचवा तक का सवाल होगा। बाद में कि पहला जो सवाल होगा वो एक्सप्लेनेशन का होगा, बत्तीस मार्क्स का होगा। तो दोस्तों ये हो गया पेपर सेवन का गेस क्वेश्चन। अब हम लास्ट सेक्शन यानी पेपर एट में आते हैं। पेपर एट में दोस्तों सेक्शन फर्स्ट की ओर आते हैं। सेक्शन फर्स्ट के लिए दोस्तों आप इन सभी क्वेश्चन को कर लीजिएगा। सेक्शन फर्स्ट जो होता है वो पंद्रह मार्क्स का होता है, दो सवाल आएंगे, एक का जवाब देना होता है और वो पंद्रह मार्क्स का होता है। इसके लिए आप लोग ग्रिम्स लॉ और वर्नर्स लॉ को तो बढ़िया से कर ही लीजिएगा। इसके अलावा लैंग्वेज क्या है, इसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, इसको कर लीजिएगा। और साइक्रोनिक एंड डाइक्रोनिक लिंग्विस्टिक्स क्या है, इसको कर लीजिएगा। वैसे बता दूं ये तीनों चीज मिला जुला है, एक ही कंटेंट को टच करता है। तो ये हो गया सेक्शन फर्स्ट के लिए। अब सेक्शन सेकंड की ओर आते हैं। सेक्शन सेकंड भी दोस्तों पंद्रह मार्क्स का होगा, दो सवाल आएंगे, एक का जवाब देना होगा और वो पंद्रह मार्क्स का होगा। और इस सेक्शन के लिए आप लोग इन सभी क्वेश्चन को कर लीजिएगा। कौन कौन? Speech mechanism, phonetics and its branches, और सुपर सेगमेंटल फीचर्स, इसके अलावा वॉल्स एंड कंसोनेंट। तो ये हो गया सेक्शन टू के लिए। सेक्शन थर्ड की ओर आते हैं। सेक्शन थर्ड भी दोस्तों पंद्रह मार्क्स का होगा, दो सवाल आएंगे, एक का जवाब देना होगा और वो पंद्रह मार्क्स का होगा। और इसके लिए आप इन सभी क्वेश्चन को कर लीजिएगा। Morphology and types of morpheme, और ट्रांसफॉर्मेशनल, ट्रांसफॉर्मेशनल जनरेटिव ग्रामर यानी टीजी ग्रामर इसी को कहेंगे। इसके अलावा phrase structure rule, surface structure and deep structure, basic patterns of English sentences. तो ये हो गया सेक्शन थर्ड के लिए। अब सेक्शन फोर की ओर आते हैं। सेक्शन फोर भी दोस्तों पंद्रह मार्क्स का होगा, दो सवाल पूछा जाएगा, एक का जवाब देना होगा और वो पंद्रह मार्क्स का होगा। और इसके लिए आप लोग इन सभी को करोगे। कौन कौन? Synonym, hyponym, homophony, homonymy, polysemy, homography, semantic relations among the sentence and structure ambiguity, इनको कर लीजिएगा, सफिशियंट रहेगा सेक्शन फोर के लिए। अब सेक्शन फाइव की ओर आते हैं। सेक्शन फाइव में दोस्तों ढेरों ऑप्शन आपके पास होंगे और उसमें से केवल चार का ही आंसर आपको देना होगा और वो चारों पाँच पाँच मार्क्स करके होंगे, यानी बीस मार्क्स का होगा सेक्शन फाइव। और इसके लिए आप लोग dialect, syllable assimilation, IC analysis, error analysis, spelling and pronunciation, इनको कर लीजिएगा, सफिशियंट रहेगा। तो ये हो गया सेक्शन फाइव के लिए। अब आते हैं सेक्शन सिक्स की ओर। दोस्तों सेक्शन सिक्स के लिए मैं आपको गेस क्वेश्चन नहीं दूंगा क्योंकि ये एक फॉन्ट वाला क्वेश्चन है। मैं आपको एक लॉन्ग वीडियो साथ ही साथ फोनेटिक्स का कुछ कंटेंट दे दूंगा, उसको बढ़िया से कवर कर लीजिएगा। पंद्रह सवाल आते हैं, दस का ही जवाब देना होगा और दसों दो दो मार्क्स करके होंगे, यानी बीस मार्क्स का होता है सेक्शन सिक्स। और अगर आप फॉन्ट सीख जाओगे तो विद इन टू मिनट्स आप बीस में से बीस ला लोगे। मैथमेटिक्स की तरह ये क्वेश्चन होता है, मार्क्स कटता ही नहीं। तो ये हो गया दोस्तों पेपर फाइव से लेकर के पेपर एट तक का गेस क्वेश्चन। लास्ट में बता दूं कि Examination अब काफ़ी करीब है, काफ़ी करीब आ चुका है Examination, डेट भी अनाउंस हो गया है। तो अब लास्ट समय में हम लोग एक रिवीजन बैच स्टार्ट कर रहे हैं और ऊपर अभी आप जितने गेस क्वेश्चन देखे हो पेपर फाइव से लेकर के पेपर एट तक, इन सभी क्वेश्चन का मैं रिवीजन आपको कराऊंगा। टारगेटेड बैच होगा, बहुत शानदार मार्क्स को आपको आएगा। ढेरों कंटेंट मैं इस रिवीजन बैच में दूंगा। टॉपिक वाइज जितने टॉपिक देखोगे इस क्वेश्चन में, हर टॉपिक के ऊपर वीडियोस कंटेंट मिलेगा, एक्सप्लेनेशन के लिए अलग से कंटेंट मिलेगा, फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन के लिए कंटेंट आपको मिलेगा, चारों ऑनर्स पेपर का क्लास नोट्स कंटेंट दे दूंगा जो कि सिंपल लैंग्वेज में होगा, हैंड रिटन होगा। इसके अलावा चारों पेपर का क्वेश्चन बैंक दे दूंगा पिछले पाँच छः साल का, चारों पेपर का सिलेबस दे दूंगा। पेपर सिक्स और सेवन में पोएम टेक्स्ट आता है तो उसका मैं पीडीएफ दे दूंगा, ढेरों कंटेंट दे दूंगा। साथ में 75 प्लस वीडियोस दे दूंगा। यूट्यूब पे तो अंधाधुंध वीडियोस दूंगा ही, साथ ही साथ प्राइवेट वीडियो भी मैं आपको दूंगा, रिकॉर्डेड लेक्चर। इसके अलावा व्हाट्सअप ग्रुप में आपके नंबर को ऐड करा जाएगा, गर्ल्स को गर्ल्स ग्रुप में, बॉयज़ को बॉयज़ ग्रुप में, और सारा एक्टिविटी वहीं पे चला करेगा। कोई भी डाउट नहीं होगा। कोई भी अगर डाउट आपको होता है तो डाउट सेशन भी हम लोग करते हैं, सुबह में भी दो घंटे और शाम में भी दो घंटे। कोई भी डाउट है तो डायरेक्ट आप मुझे कॉल कीजिए और वो अपना डाउट शेयर कीजिए। लास्ट समय है, बढ़िया से पढ़िए। पार्ट थर्ड है, अच्छा मार्क्स लाना बहुत जरूरी है क्योंकि 400 मार्क्स का Examination यहाँ पे होगा। जितने का एग्जाम पिछले दो पार्ट में हुआ था उतने का Examination अब केवल एक पार्ट में होगा। इसलिए आप सभी बढ़िया से पढ़िए। ऊपर जितने क्वेश्चन देखे हो पेपर फाइव से लेकर के पेपर एट तक गेस क्वेश्चन जो मैं डिस्कस किया हूँ, उन सभी क्वेश्चन का कंटेंट मैं आपको दूंगा और इन्हीं क्वेश्चन का रिवीजन भी मैं आपको बढ़िया से कराऊंगा। तो जो दोस्तों जिसको ये रिवीजन बैच ज्वाइन करना हो, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, इस पर आप मुझे व्हाट्सअप मैसेज कीजिएगा और अपना सेशन बीस से तेईस और LNMU जरूर मेंशन कर दीजिएगा। एक चीज़ और कह दूँ, अगर बैच ज्वाइन करना हो तो जितना जल्द से जल्द हो सके आप ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि रिवीजन बैच स्टार्ट है, ज़्यादा छूट जाएगी तो फिर यहाँ पे भी आपको ये प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। Thank you so much दोस्तों।